प्यारे मित्रों नमस्कार, मैं RC Singh. आज मैं आपको इस वीडियो में अभ्यास 5f बताने वाला हूं। अगर इसके पहले की वीडियो देखना है, इसके बाद की वीडियो देखना है, यानी कि इसके पहले का अभ्यास देखना है और इसके बाद के अभ्यास देखना है, तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए। इस चैनल में जो है आपको मिलेगा कक्षा 8 NCERT math मिलेगा। उस प्लेलिस्ट को खोलेंगे तो ए टू जेड हर अभ्यास का सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। दोस्तों आइए हम आप आज जो है मिल करके इस अभ्यास को शुरुआत करते हैं और जहां तक ये वीडियो जो है देख पाएंगे स्किप मत कीजिएगा। बस हम आपसे बार बार यही कहते हैं कि स्किप मत कीजिएगा। और उस वीडियो को शुरुआत करने से पहले आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में, या आपके पास जो भी मित्र हों, आपके पास जो भी मित्र हैं उनके पास इसको शेयर कीजिए। आपके क्लासमेट्स होंगे, सहपाठी होंगे, पढ़ने वाले आपके दोस्त होंगे, उनके पास यह वीडियो ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिए। इससे ये होगा कि उनको भी ये जानकारी प्राप्त हो सके। तो आइए, कहा जा रहा है क्वेश्चन में, देखिएगा पहला क्वेश्चन लेते हैं। कहा जा रहा है दो पूर्णांक ए तथा बी ऐसे ज्ञात कीजिए कि, पहला क्वेश्चन देखो, पहला क्वेश्चन में हम आपको एक बार बता देंगे, सब कर लोगे, बहुत आसान है। देखो लिखा गया है, क्या लिखा गया है, क्वेश्चन नंबर एक ले रहे हैं, फर्स्ट वाला क्वेश्चन ले रहे हैं, ठीक है ना। तो ये लिखा गया ए प्लस बी और दूसरे में लिखा गया और, यानी एंड, क्या लिखा गया है, ए, ए प्लस बी बराबर कितना, आठ हो। दूसरे में लिखा गया है और जो है ए बी बराबर कितना हो, पंद्रह हो, ठीक है ना। अगर आप जानते हो, इसके पहले की वीडियो देखे होंगे तो आप इसको करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हम आपको याद दिला दें, जब आप गुणनखंड करते थे, ठीक है ना, जब गुणनखंड करते थे ना तो पता है गुणा करने पे ये आता था और जोड़ने घटाने पे ये आता था। तो वही करना है बस, इसका ऐसा गुणनखंड करो, इसका ऐसा गुणनखंड करो कि जोड़ने व घटाने पर इतना आ जाए बस, ठीक है ना। तो वही बन जाएगा आपका, संख्या बन जाएगा। तो बताओ कि कैसे आएगा, बताओ। अगर हम क्या करें, हमको आठ लाना है और गुणन करने पर पंद्रह आ जाए और जोड़ने व घटाने पर आठ आए, तो संख्याएं क्या में होगी बताओ। संख्या हमको निकालना है, दो पूर्णांक संख्या ए और बी का मान निकालना है बस। देखो तो संख्या पहले क्या हो जाएगा, तीन, और दूसरा क्या हो जाएगा, पांच होगा, क्योंकि तीन पचे पंद्रह हो जाएगा और तीन और पांच कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो हम लोग कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, संख्याएं जो हैं वो क्या होगी, तीन व पांच होंगी, तीन व पांच होंगी, ठीक है ना। कभी कभी हम लोग पांच तीन भी कह सकते हैं, ठीक है, पांच तीन भी कह सकते हैं, क्योंकि पांच तीन भी आठ होगा और तीन पांच भी आठ होगा और तीन पचे पंद्रह भी होगा और पांच तीन पंद्रह भी होगा, ठीक है दोस्तों। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ये जो है अगर एक बार समझ लेंगे तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। हम आपको ले चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर टू देखिएगा आप। क्वेश्चन नंबर टू में लिखा गया है, क्या लिखा गया है, ए प्लस बी बराबर कितना हो, तेरह हो, और ठीक है, और क्या लिखा गया है, लिखा गया है ए बी बराबर कितना हो, बारह हो। तो बस हम आपको याद दिला दिए हैं, आपको समझ आ गया होगा एक ही बार में कि ऐसा कुछ करो, बारह को ऐसा कुछ करो कि जोड़ने व घटाने पर तेरह आ जाए, ठीक है ना। तो बताओ तेरह कब बनेगा, जब हम क्या करेंगे, जब हम बारह को एक से गुणा करें, बारह गुणे एक करोगे तो क्या हो जाएगा, बारह का नंबर बारह हो जाएगा, लेकिन बारह और एक जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। तो हम लोग कह सकते हैं जो संख्याएं होंगी बारह व एक होगी, ठीक है ना, बारह व एक होगी, यानी ट्वेल्व और वन होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर कितना था, फर्स्ट का सेकंड वाला पार्ट था। अब देखते हैं थर्ड वाला पार्ट, ठीक है। थर्ड वाले पार्ट में देखिए क्या लिखा गया है। देखिए थर्ड वाले पार्ट में लिखा गया है ए प्लस, देखो ये वाला थर्ड वाला पार्ट, ए प्लस बी बराबर वन हो, और, और क्या लिखा गया है, और ए बी बराबर कितना, ए बी बराबर कितना हो, माइनस बीस हो। अब ध्यान देना है आपको, समझना यहीं पर है। अच्छा ये बताओ हमें करना क्या है, जोड़ने व घटाने पर एक आए, देखो यहाँ पर जोड़ दिया है, जोड़े या घटाने पर आए कितना एक, और गुणा करने पर आए कितना माइनस बीस आए। तो हम क्या करें बताओ, अगर हम चार पंचे बीस करें तो चार पंचे बीस तो हो जाएगा, हो जाएगा ना भाई, चार गुणे पाँच करोगे चार पंचे बीस हो जाएगा। लेकिन हमको एक बताओ, इन्हीं संख्याओं में से हमको एक लाना है तो कैसे करोगे बताओ, क्या करोगे, प्लस मिलाना है तो क्या करोगे, पाँच माइनस चार करोगे तभी तो एक आएगा ना। तो संख्याएं हमारे पास क्या होगी, संख्याएं हमारे पास जो है पाँच व चार होगी, ठीक है, संख्याएं पाँच व चार होगी। लेकिन ध्यान देना है चिन्ह किसका आएगा यहाँ पर, माइनस का, क्योंकि पाँच माइनस चार करोगे चार पंच बीस माइनस बीस हो जाएगा, और पाँच में से चार घटा दोगे आए कितना, एक आ जाएगा, ठीक है। तो संख्या आपके पास आंसर क्या आएगा, पाँच कामा माइनस चार आएगा, ठीक है। हम आपको ले चलते हैं थर्ड, फोर्थ वाले पार्ट पे। देखिए फोर्थ वाले पार्ट में लिखा गया है A plus B equal to कितना, माइनस फाइव, और, और लिखा गया है, क्या लिखा गया है, ए बी बराबर कितना हो, फोर हो। तो क्या करना है, देखिए गुणा करने पर चार आए, ध्यान दीजिए गुणा करने पर चार ही आए और जोड़ने व घटाने पर आए कितना, पाँच आए। तो क्या करोगे, चार एक कम चार हो जाएगा, चार एक पाँच हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान देना है तो ये माइनस पाँच कैसे आएगा, माइनस पाँच कैसे आएगा, देखो माइनस पाँच तब आएगा जब चार करोगे माइनस एक करोगे, माइनस चार माइनस एक बराबर कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, ठीक है ना, माइनस पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं जो संख्या मिलेगी, संख्या क्या मिलेगी, माइनस चार कामा माइनस एक। अगर इन दोनों गुणा करोगे ना, देखो चार एक कम चार प्लस चार आ जाएगा, ठीक है, प्लस चार आ जाएगा। लेकिन जब इन दोनों को जब जोड़ोगे जोड़ोगे तो क्या हो जाएगा, माइनस चार माइनस एक बराबर कितना हो जाएगा, माइनस पाँच आ जाएगा, ठीक है, तो ये ठीक है ना। तो आपको ले चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखो क्वेश्चन नंबर कितना लेके, फिफ्थ वाला देखो, फिफ्थ वाला देखो, ये लिखा गया है ए प्लस बी बराबर कितना, माइनस एक, और ठीक है, और लिखा गया है ए बी बराबर कितना, माइनस बारह, माइनस बारह लिखा गया है। तो हमें करना क्या है, हमें यहीं से देखना है बस, ठीक है, यहीं से मतलब है, बारह से मतलब है। तो अब हमें लाना है कितना, एक लाना है, ठीक है। तो देखो चार तीन बारह हो जाएगा और तीन, चार में से घटाओगे, चार में से तीन घटाओगे एक आ जाएगा, ठीक है ना, यानी तीन चौके बारह होता है, ठीक है, तीन चौके बारह होता है, गुणा करने पर बारह हो जाएगा तीन चार का, लेकिन चार में से, चार में से जब तीन घटाओगे ना, चार में से जब तीन घटाओगे तो आए कितना, लेकिन ध्यान देना है, लेकिन चार को हम क्या कर दें, माइनस कर दें और तीन को प्लस कर दें, तो चार में से तीन जब घटाओगे तब आए कितना, माइनस एक आएगा, ठीक है। तो आंसर कितना आएगा, माइनस चार कामा तीन, यही क्या हो जाएगी, संख्या हो जाएगी। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स नौ नंबर लिखा गया है ए प्लस बी बराबर कितना, माइनस ग्यारह, और ठीक है, और क्या लिखा गया है, ए बी, ए बी बराबर कितना, दस है। तो हम आपसे इतना बोले हैं, देखिए आपसे बस इतना करना है कि देखो गुणा करने पर आए दस आ जाए और जोड़ने घटाने पर कितना आए, जोड़ने पर आए कितना, ग्यारह, माइनस ग्यारह आए, तो क्या करोगे, दस एक ग्यारह होता है भाई, तो दस हमको बनाना है तो क्या करोगे, दस एक कम दस हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर ग्यारह कैसे बनेगा, ग्यारह कब बनेगा, जब माइनस दस और माइनस एक जब जोड़ोगे तभी आए कितना, माइनस ग्यारह तभी आएगा, ठीक है। तो संख्याएं हमारे पास क्या बनेगी, संख्याएं हमारे पास बनेगी कितना, माइनस दस कामा माइनस एक बनेगा, ठीक है। यही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। भाई ए व बी का मान ही तो निकालना है हर बार आपको, ए बी का मान ही तो निकालना है, ए का मान ये हो जाएगा, बी का मान एक हो जाएगा, ठीक है। अब आपको ले चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन लिखे, लिखा गया है ए प्लस बी, ठीक है, ए प्लस बी बराबर कितना, एट, और, और क्या लिखा गया है, ए बी बराबर कितना, माइनस बीस। अब यहीं पर हमको देखना है, बस इसी से मतलब है भाई, हमको बीस लाना है, चार पंच बीस होता है, पंचो बीस होता है, लेकिन हमको आठ लाना है, अभी प्लस में लाना है। अच्छा बताओ, ध्यान दो, ये आठ कब आएगा, आठ कब आएगा, आठ हमारे पास आ नहीं सकता है, लेकिन हम इसको लिख सकते हैं क्या, इसको भी लिख सकते हैं कितना, दो दूनी चार लिख सकते हैं, है ना, दो दूनी चार लिख सकते हैं। अब हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पर पाँच दूनी दस, दस दूनी बीस हो जाएगा ना, तो हम लोग लिख सकते हैं कितना, दस गुणे कितना माइनस दो लिखेंगे। दस दूनी कितना हो जाएगा, माइनस बीस आ जाएगा, ध्यान दो, दस दूनी कितना हो जाएगा, माइनस बीस हो जाएगा, और दस में से दो जब घटाओगे तब आ जाएगा आठ, ठीक है। दस में से जब दो घटाओगे, दस में से जब दो घटाओगे ना, कितना आएगा, आठ आ जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि दस ये ए का मान है, बी का मान कितना है, माइनस दो, तो यही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर ये सात नंबर तक हो गया, यानी पहला वाला पार्ट समाप्त हो गया, पहला वाला क्वेश्चन। अब हम क्वेश्चन नंबर टू ले चल रहे हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर टू, देखिए गुणनखंड कीजिए, ठीक है। साथियों हम आपसे बार बार कहते हैं कि आप अपने मित्रों को बस शेयर कीजिए, ठीक है। तो बस हमारे लिए बस इतना कीजिए, न लाइक कीजिए न सब्सक्राइब कीजिए, बस इतना कीजिए कि आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में या अपने मित्रों को, दोस्तों को ज़रूर से ज़रूर इसको शेयर करें, उनके तक पहुंचाइए वीडियो, ठीक है, ये आपकी जिम्मेदारी है। देखिए क्वेश्चन नंबर टू लेने चल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर टू में पहला वाला पार्ट, ठीक है, पहला वाला पार्ट लिखा गया है क्या, यक्स स्क्वायर माइनस कितना, प्लस कितना, फाइव एक्स प्लस कितना, सिक्स है। गुणनखंड करना है आपको, ठीक है। अब गुणनखंड करना है तो हम आपको बस वही बताएंगे कि पहले और लास्ट का संख्या गुणक होता है। इसके पहले की वीडियो अगर ना देखो जरूर देख लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा तक समझ में आएगा, ठीक है ना। जब हर पार्ट देखेंगे, हर अभ्यास देखेंगे, तभी आपको चीज़ें समझ में आने की। देखिए हम कह रहे हैं छः है, छः में ऐसा कुछ कर लो कि जोड़ने घटाने पाँच आ जाए। भाई तीन दूनी छः करोगे ना तो तीन दो पाँच बन जाएगा। तो बस करना क्या है, इसको शुरुआत हो जाओ। तो यक्स स्क्वायर जी को तो हमने लिखा, इसके स्थान पर हम लोग लिखेंगे, क्या लिखेंगे, इसके स्थान पर हम लिखेंगे कितना, टू एक्स प्लस कितना, थ्री एक्स लिखेंगे। क्यों, क्योंकि दो तीन पाँच एक्स हो जाएगा, दो एक्स प्लस तीन एक्स बराबर कितना, पाँच एक्स हो जाएगा। और इन्हीं संख्याओं को जब गुणा करोगे ना, दो तीन का दो तीन छः बन जाएगा, प्लस हमने छः कर लिया। तो बस जब ये इस तरीके से बन जाए ना, तो दोनों खंडों में कॉमन लिया जाता है। कॉमन लोगे तो यहाँ पर यक्स बनेगा ना, यक्स जब कॉमन लोगे तो यहाँ यक्स है और यहाँ पर कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। जब यहाँ पर देखो तीन है, यहाँ पर है, यहाँ पर भी छः में भी तीन होता है ना, तो हम क्या करेंगे, तीन कॉमन लिए तो यहाँ कितना बचेगा, यक्स बचेगा, और तीन दूनी कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, तो ये बन जाएगा आपका। अब बताओ ये जो यक्स प्लस टू है, यक्स प्लस टू है, दोनों कोष्टक मिलेगा, तो हम लोग लिख सकते हैं यक्स प्लस टू बाहर कर लिए, और जो यानी कि किनारे किनारे हैं, यानी कि बगल बगल जो लगा हुआ है, यक्स प्लस कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, यही पूरा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये भी गुणनखंड एकदम इजी है, आप हमारे साथ लगे रहेंगे तो ज़रूर जो है सभी प्रश्न हल कर पाएंगे।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड वाला पार्ट, देखिए टू का सेकंड वाला पार्ट, देखिए लिखा गया है, क्या लिखा गया है यहाँ पर, क्यू स्क्वायर प्लस कितना सिक्स क्यू प्लस एट, ये लिखा गया है। अब इसे क्या करना है, गुणनखंड करना है। हम आपको बताए हैं ये पहला कोई संख्या नहीं रहे तो एक माना जाता है, एक गुणे आठ करोगे तो आंसर आएगा आठ। अब आठ का ऐसा गुणनखंड करो कि गुणा करने पर आए कितना, आठ आ जाए, और जोड़ने व घटाने पर आए कितना, छः आ जाए। तो क्या करोगे बताओ, ठीक है। तो भाई चार दूनी आठ और चार दो छः हो जाएगा। अगर हम लोग लिखेंगे दो चौके आठ और दो और चार जोड़ो कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा ना। बस ऐसे बनाना है आपको, हर बार बनाना है। देखो इसको हम लोग क्या करेंगे, इसके स्थान पर दो और चार करेंगे, ठीक है ना, चार दो छः कर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा क्यू स्क्वायर प्लस कितना टू क्यू, इसके स्थान पर क्या लिखेंगे टू क्यू प्लस कितना फोर क्यू, ठीक है, प्लस कितना एट। अब देखो यहाँ पर और इसमें इसमें कॉमन ले सकते हैं हम लोग, यहाँ पर क्यू है, यहाँ पर क्यू है, तो हम लोग क्यू कॉमन ले लिए तो यहाँ पर कितना बचेगा, एक घात बचेगा ना, यहाँ पर क्यू हो गया प्लस कितना ये टू हो गया। अब देखो यहाँ पर चार है, यहाँ पर आठ है, ठीक है। अगर हम चार कामा ले लें प्लस कितना चार कामा ले लें तो यहाँ कितने बचेगा, क्यू अकेले बचेगा, और यहाँ कितना बचेगा, दो बचेगा। क्यों, क्योंकि जब इसमें गुणा करोगे तो चार दूनी कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। अब देखोगे दोनों कोष्टक में क्यू प्लस टू बचा हुआ है, तो यहाँ पर हमने क्या किया, क्यू प्लस टू कामा ले लिया पूरे का, और जो बाहर बाहर है, बाहर कितना है क्यू, और यहाँ पर कितना है फोर है, तो क्यू प्लस फोर, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, हम आपको ले चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए अब क्वेश्चन नंबर थर्ड में चल रहे हैं। देखिए थर्ड वाला पार्ट में लिखा गया है, लिखा गया है कितना, यहाँ पर टू का थर्ड वाला पार्ट। देखिए यम स्क्वायर प्लस कितना इलेवन यम प्लस कितना ट्वेंटी फोर, ये लिखा गया है। अब ध्यान दीजिएगा, अब हम क्या करेंगे, चौबीस हमारे पास यहाँ पर एक मान लो लिखा गया है, यहाँ पर चौबीस है, एक गुणे चौबीस करोगे। हम आपको पहले बताए हैं जब कोई संख्या नहीं होता है तो वहाँ एक माना जाता है, पहले और लास्ट गुणा होता है, पहली संख्या का यानी कि जो यम के साथ लगा होता है, यानी कि इसके स्क्वायर के साथ लगा होता है और जो लास्ट में रहता है, इन दोनों गुणा होता है। गुणा करने के बाद जो संख्या आता है, मान लीजिए यहाँ पर एक है, यहाँ पर चौबीस है, चौबीस हो गया, चौबीस से कम चौबीस। अब इसी संख्या को लेकर के हमें क्या करना है कि ऐसा कोई गुणनखंड करना है, चौबीस का ऐसा गुणनखंड करो कि उन दोनों संख्याओं गुणा करने पर चौबीस आ जाए और जोड़ने घटाने पर कितना आ जाए, ग्यारह आ जाए। ठीक है, तो बताओ क्या बनेगा। देखो तीन आठ चौबीस बन जाता है ना, देखो तीन आठ चौबीस होता है। अगर तीन आठ चौबीस हम लोग करेंगे तभी जो है तीन और आठ, आठ तीन कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा, है ना। तो बस इसी के स्थान पर, इस ग्यारह के स्थान पर तीन आठ करेंगे। ठीक है, तो देखिएगा, देखो तो सेम उतार लीजिए, क्या है यम स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा आपका थ्री यम और प्लस कितना एट यम करेंगे। इसके स्थान पर देखो ग्यारह के स्थान पर लिखे नहीं है, क्या कितना लिख दिए, आठ तीन लिख दिए, और यम था तो यम बगल में लगा दिए, प्लस चौबीस लिखा था, चौबीस हमने इसे लिख दिया। अब देखो इन दोनों में हम लोग कॉमन ले सकते हैं, ले सकते हैं ना। अगर यम दोनों में है तो यम बाहर निकाल लो, तो यहाँ एक यम बचेगा, यानी दो घात में से एक घात बाहर चला गया, एक ही बचेगा। अब प्लस यहाँ पर देखो यम बाहर हो गया तो यही तीन बचेगा ना यहाँ पर। अब यहाँ पर देखो आठ यहाँ पर, चौबीस यहाँ पर। आप जानते हो कि चौबीस में, इस चौबीस में तीन आठ है, जब तीन बाहर हम लोग निकाल लेंगे, सॉरी आठ अगर हम निकाल लिए बाहर, आठ बाहर निकालो तो यहाँ सिर्फ यम बचेगा इसमें। और देखो जब चौबीस में से आठ निकल गया तो बचे कितना, तीन बचेगा। देखो यम प्लस थ्री और यम प्लस थ्री दोनों क्वेश्चन मिलने लगा तो यम प्लस थ्री हम पूरे का कॉमन ले लिए, और जो बाहर बाहर है, बाहर बाहर कितना है, यम प्लस कितना एट है, तो क्या हो जाएगा आपका यही गुणनखंड का आंसर हो जाएगा। साथियों दोस्तों हम आपसे बार बार कहते हैं आप मत लाइक कीजिए, मत शेयर, मत जो है सब्सक्राइब कीजिए, लेकिन आप करना करना है आपको, आपको यही करना है कि आप अपने मित्रों तक यह वीडियो पहुंचाइए, ठीक है, कैसे भी। हम आपको ले चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए थर्ड वाला पार्ट हो गया, अब लेने चल रहे हैं फोर्थ वाला पार्ट। देखिए फोर्थ वाले पार्ट में लिखा गया है, क्या लिखा गया है, y square plus nine y minus कितना थर्टी सिक्स लिखा गया है। अब हमको पहले बता दिया कि फर्स्ट और लास्ट गुणा करना है, गुणा करने पर आएगा छत्तीस, संख्या आएगी छत्तीस, तो छत्तीस हमारे पास है। छत्तीस का ऐसा गुणनखंड करो कि उस संख्या को जो संख्या से गुणा करोगे, जो गुणनखंड करोगे इसका, तो गुणा करने पर छत्तीस आए, लेकिन जोड़ने व घटाने पर आए कितना, नौ आना चाहिए, ठीक है भाई। चार नवाई छत्तीस होता है, चार नवाई छत्तीस होता है, आप जानते हो। देखो अब यहाँ पर हमको नौ लाना है, तो नौ का मतलब इसका भी गुणनखंड कर लीजिए, ये बने कितना दो दूने चार, इसका मतलब कितना बनेगा तीन तरीका नौ बनेगा, तो ये बनेगा। अब हमको नौ लाना है, नौ कैसे आएगा, अब इन्हीं में बनाइए अच्छे से। देखो हम ये कर दे दो दूना चार तिहाई बारह, ठीक है ना, बारह बारह तिहाई छत्तीस होता है ना। अब बताओ बारह तिहाई भी छत्तीस तो होता है, तो अब बारह में से तीन चला जाए आए कितना, नौ आ जाएगा, बस हमें वही करना है। तो देखो क्या करेंगे, इसके स्थान पर हमने लिख दिया कितना, देखो नौ, नौ के स्थान पर लिखेंगे बारह और तीन, बारह में से जो है तीन निकाल दोगे आए कितना, नौ आ जाएगा। देखो तो क्या करोगे पता है, इसके स्थान पर के, इसके स्थान पर हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं तीन, आ, हमको प्लस में लेना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको बारह करना पड़ेगा प्लस में, क्योंकि प्लस में हमको लाना है बारह और बारह वाई, बारह वाई माइनस कितना तीन वाई, ठीक है ना, तीन वाई लिखेंगे माइनस कितना छत्तीस ये लिखेंगे। अब देखो ध्यान दो, ये इसको हम एक लाइन बढ़ा देते हैं, इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ये लाइन हम बढ़ा देते हैं एक लाइन। देखो वाई स्क्वायर और देखो हमको नौ लाना है, ध्यान दीजिएगा नौ लाना हो प्लस में लेना है, माइनस कितना तीन वाई और प्लस कितना बारह वाई, ऐसे कर दोगे तब भी बारह में बारह तीन छत्तीस हो जाएगा, गुणा करने पर छत्तीस आ जाएगा, लेकिन जब बारह में से तीन घटाओगे आए कितना नौ आ जाएगा, माइनस कितना छत्तीस ही लिख दो। अब इन दोनों में कॉमन ले लो आप, ठीक है, कॉमन कैसे बनेगा ये देखिएगा, वाई कॉमन लिए तो यहाँ पर कितना बचेगा वाई माइनस कितना तीन बचेगा, ठीक है ना। जब वाई दोनों में जब है तो वाई हमने कॉमन लिया। अब देखो यहाँ पर बारह और यहाँ पर छत्तीस, तो बारह जब हम कॉमन लेंगे तो यहाँ सिर्फ वाई बचेगा और बारह तीन कितना हो जाएगा छत्तीस हो जाएगा, है ना। अब देखो दोनों कोष्टक में क्या मिला, y minus three y minus three बना, तो वो क्या हो जाएगा वाई माइनस थ्री एक कोष्टक में, और जो बाहर बाहर है, बाहर बाहर कितना है वाई प्लस कितना ट्वेल्व है, तो बस यही इसका आंसर होना है, ठीक है ना, इसका आंसर यही हो गया। देखिए अब हम लोग फिफ्थ नंबर लेने चल रहे हैं, ये देखिए टू का फिफ्थ नंबर, ठीक है। अब ये देखिए कहा जा रहा है ये हम ये ए स्क्वायर प्लस कितना थ्री ए माइनस कितना दस हो। अब हम आप जानते हैं कि यहाँ पर एक है, यहाँ पर दस है, दस तो दस है का नाम दस होता है। अब दस का हम क्या करेंगे, देखो दस हमने लिख दिया, दस का ऐसा गुणनखंड करो कि जोड़ने घटाने पर तीन आ जाए, तो दो पंचे दस होता है, दो पंचे दस होता है, आप जानते हो, पाँच में से दो घटाओगे आएगा तीन आ जाएगा, तो बना लीजिए इसको भी, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर और कितना हो जाएगा, ये हमको लाना है कितना प्लस में लाना है, जब प्लस में लाना होता है तो ज़्यादा वाले प्लस कर दो बस, ठीक है ना, ज़्यादा वाले प्लस कर दो, तो मान लो ये माइनस इसको कर दें कितना टू ए और प्लस कितना कर दें फाइव ए, माइनस कितना हो जाएगा दस हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है इस इन दोनों में कॉमन बन जाएगा, तो ये बनेगा यहाँ पर ए, ए जब कॉमन लोगे तो यहाँ बचेगा कितना ए माइनस कितना टू, ठीक है ना। अब जब यहाँ पर पाँच कॉमन ले लेंगे यहाँ पर कितना बचेगा ए, और पाँच दूनी कितना हो जाएगा दस हो जाएगा, तो यहाँ पर देखो a minus two a minus two दोनों मिला, तो क्या करेंगे हम लोग ए माइनस टू बाहर निकाल लिए, और जो बाहर बाहर है कितना बाहर बाहर है कितना ए प्लस कितना फाइव है, तो आपका आंसर यही होगा, ठीक है दोस्तों। हम आपको ले चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स लेने चल रहे हैं, ये टू का सिक्स वाला पार्ट। देखो क्या लिखा गया है, के स्क्वायर माइनस कितना इलेवन के माइनस कितना एक सौ दो। तो बताओ एक सौ दो को गुणनखंड करो कि लास्ट में नहीं गुणा करने पर आए एक सौ दो, संख्याओं गुणा करने पर एक आए एक सौ दो आए, और जोड़ने घटाने पर कितना आए ग्यारह आ जाए। तो जानते हो क्या होगा भाई, ये जो एक सौ दो है सत्रह छक्का एक सौ दो होता है, ठीक है ना, कितना हो जाएगा सत्रह छक्का एक सौ दो, तो छः सत्रह में भी एक सौ दो हो जाएगा ना, तो हम वही करने चल रहे हैं, ठीक है ना, इसके स्थान पर। तो ये हो जाएगा आपका के स्क्वायर, ठीक है, माइनस ये हो जाएगा आपका, हमको ग्यारह बनाना है, वही माइनस में लाना है, तो ज़्यादा वाले को माइनस में करना है। तो देखो सिक्स के प्लस में कर दे रहे हैं, माइनस कितना कर दें, सत्रह कर दें, क्योंकि जब सत्रह में और छः घटाओगे तो आए माइनस में, ठीक है, और माइनस कितना हो जाएगा, एक सौ दो हो जाएगा। तो आप क्या करोगे, इसमें इसमें कामा ले लो, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, के, अगर कामा लेंगे तो यहाँ सिर्फ बचेगा क्या, के बचेगा, और प्लस कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, ठीक है, इतना बचेगा। अगर यहाँ पर माइनस सत्रह के कामा लें तो यहाँ कितना बचेगा, के बचेगा, और माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और सत्रह जब कामा ले लिए तो यहाँ कितना बचेगा, छः बचेगा, क्योंकि सत्रह छक्का एक सौ दो होता है। तो कितना कितना हो गया, के प्लस सिक्स और के प्लस सिक्स हो गया। तो हम लोग क्या किया, के प्लस सिक्स बाहर ले लिए, और जो बाहर बाहर था, क्या था बाहर बाहर, के माइनस सत्रह, ठीक है ना। तो आंसर आ जाएगा कितना, ये आंसर आ जाएगा के प्लस सिक्स के माइनस कितना, सत्रह हो जाएगा। हम आपको ले चले चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आप देखिए ये छः नंबर हो गया, अब सेवन नंबर देखिएगा, यानी कि सेवन नंबर, ठीक है। अब देखिए सेवन नंबर लिखा गया है पी स्क्वायर माइनस कितना, फाइव पी माइनस कितना, एक सौ छिहत्तर। अब भाई एक सौ छिहत्तर, देखो एक यहाँ पर मान लो, यहाँ एक है, यहाँ पर एक सौ छिहत्तर है। अब एक सौ छिहत्तर का गुणनखंड करोगे तो देखो एक सौ छिहत्तर गुणनखंड कर लो ऐसे बढ़िया से, दो आठ सोलह और दो आठ सोलह हो गया, फिर दो चौके आठ, दो चौके आठ हो गया, फिर ये कितना हो जाएगा, दो दूना चार, दो दूना चार हो जाएगा। अब कितना हो जाएगा, आ, दो एक कम दो, दो एक कम दो, तो ये क्या बनेगा पता है, ये बन जाएगा दो दूना चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह गुणा ग्यारह बनेगा, ठीक है। कितना बनेगा इसका, जब हम लोग गुणनखंड करोगे तो सोलह गुणा ग्यारह बनेगा, ठीक है। तो यानी सोलह ग्राम में जो है एक सौ छिहत्तर हो जाएगा, और सोलह में से ग्यारह घटा दोगे आएगा पाँच आ जाएगा, ठीक है। तो बस वही करने चल रहे हैं। देखो यहाँ पी स्क्वायर माइनस पाँच है ना, ये हमको पाँच माइनस में लेना है। मान लो हम इसको कर कर दें, हम प्लस ले रहे हैं, प्लस कितना ग्यारह पी और माइनस कितना कर दें, कितना कर दें सोलह पी, ठीक है ना। जब इसमें घटाओगे यानी कि प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, सोलह में से ग्यारह जाएगा आएगा पाँच, माइनस पाँच आ जाएगा, माइनस कितना एक सौ छिहत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब ये हो गया, अब इन दोनों में कामा ले लिए अच्छे से, तो ये हो जाएगा पी अगर बाहर निकालेंगे हम तो क्या हो जाएगा, पी प्लस कितना इलेवन हो जाएगा। अगर माइनस यहाँ सोलह का मान लिए, ठीक है, सोलह का मान लेंगे तो यहाँ पी बचेगा, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, सोलह ग्राम में कितना हो जाएगा, एक एक सौ छिहत्तर हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखो P plus eleven, P plus eleven, ठीक है, दोनों मिलने लगा, तो हम क्या करेंगे, पी प्लस इलेवन जो है बाहर निकालिए, जो बाहर बाहर है, बाहर बाहर क्या है, पी माइनस कितना सोलह है, तो आंसर क्या आएगा, आएगा आपका आंसर यही होगा। साथियों अगर कोई भी क्वेश्चन डाउट लगे तो क्वेश्चन को फिर से रिपीट करके देख सकते हैं, हम स्टेप बाय स्टेप बता देते हैं।
हाँ, कभी कभी गलतियाँ हो जाती हैं, इंसान से ही गलती होती है। क्वेश्चन आपको समझ में आता रहे, बस आप हमारे मेहनत का फल अगर देना है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, हम यही समझते हैं, अब यही आपसे आशा भी रखते हैं। ठीक है, हम आपको ले चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए क्वेश्चन नंबर अब एट लेने चल रहे हैं, यानी टू का टू का कौन सा वाला पार्ट है, जो है एट वाला पार्ट, ठीक है ना, आठ वाला, सात वाला हो गया, आठ वाला गया। लिखा गया है कितना, अड़तालीस प्लस कितना, दो यक्स माइनस कितना यक्स स्क्वायर। अब ध्यान दो, इसको हम लोग किस तरीके से लिख सकते हैं। आप जानते हो ये ए जो है वेरिएबल जो है किस रूप में लिखा जाता है, A square minus A B plus B square लिखा जाता है ना, तो उसी रूप में इसको बना लो, ठीक है ना। तो इसको पहले स्क्वायर वाला पहले लिखते हैं, तो ये बन जाएगा माइनस यक्स स्क्वायर, ठीक है, माइनस यक्स स्क्वायर, और इसको प्लस में है ना, देखो चिन्ह के साथ हम वही लिख दे रहे हैं लेकिन आगे पीछे कर दे रहे हैं, बस टू एक्स और प्लस कितना अड़तालीस, ऐसे हमने लिख दिया। ध्यान दीजिएगा, अगर हम क्या करें, अगर बराबर हम जीरो कर दें दोस्तों, इस माइनस को हटाना चाहेंगे तो माइनस दोनों पक्षों में कामा ले लें, ठीक है, या अगर माइनस कामा ले लिए तो माइनस से अगर दोनों पक्षों में गुणा करें तो ये माइनस जो है कामा लेंगे तो माइनस जो रहेगा वो प्लस बन जाएगा, ठीक है ना। तो ये बन जाएगा आपका यक्स स्क्वायर और यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, ठीक है ना। माइनस कितना हो जाएगा टू यक्स है और माइनस कितना हो जाएगा अड़तालीस, ठीक है, बराबर कितना हो जाएगा जीरो। ऐसा इसलिए किए क्योंकि इस माइनस को हटाना था हमको, तो माइनस जब गुणा कर देंगे अंदर जो है, ठीक है ना, जब माइनस से अंदर गुणा कर देंगे, एक लाइन काट दिए हैं, जब माइनस अंदर गुणा करेंगे तो जो माइनस रहेगा वो प्लस और जो प्लस रहेगा वो माइनस हो जाएगा, बस इतना होता है, ठीक है। तो अब ये, ये जो है माइनस हट गया है आगे से, अगर माइनस आगे होता तो प्रॉब्लम खड़ी हो सकती थी, ठीक है ना। लेकिन आप क्या करोगे, अड़तालीस हमारे पास है, अड़तालीस संख्या है, इसका ऐसा गुणनखंड करो कि हमको बीच में लेना है कितना, दो लेना है, ठीक। गुणा करने पर आए अड़तालीस, जोड़ने व घटाने पर आए कितना, दो आना चाहिए। आप जानते हो यानी कि छः आठ अड़तालीस होता है, ठीक है ना, छः आठ अड़तालीस होता है और आठ में छः छः घटाओगे आए कितना, दो आ जाएगा, ठीक है। तो हम वही करने चल रहे हैं, तो यक्स स्क्वायर, अब देखो ज़्यादा वाले को माइनस करना है, प्लस छः यक्स लिख देते हैं और माइनस कितना एट एक्स लिख देते हैं इसके स्थान पर। देखो आठ में से जब छः घटाओगे, क्योंकि यहाँ पर प्लस है यहाँ पर माइनस, प्लस माइनस माइनस चिन्ह उसी को उतरता है जो बड़ा होता है। देखो चिन्ह आ गया माइनस और आठ में से छः जाएगा आया कितना दो, और चिन्ह आ गया ये अड़तालीस वाला लिख दिए हम, ठीक है ना। किसी भी संख्या के बराबर जीरो मान सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है ना। तो अब देखो यहाँ पर ये जो है कामा लेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर अगर यक्स कामा लिए तो ये हो जाएगा यक्स प्लस कितना छः हो जाएगा, ठीक है। अगर हम यहाँ पर माइनस एट कामा लिए तो यहाँ पर कितना बचेगा, यक्स बचेगा, और आठ जब बाहर निकाल लिए हैं तो आठ छह कितना हो जाएगा अड़तालीस, और माइनस माइनस कितना हो जाएगा ये प्लस बन जाएगा, आठ छह कितना अड़तालीस हो जाएगा। तो यक्स प्लस छः और यक्स प्लस छः दोनों कोष्टक मिला, तो यक्स प्लस छः लिख दिए बाहर, और ये जो बाहर बाहर लगा था यानी कि यक्स प्लस कितना आठ, ये हो गया। तो साथियों ये आंसर इसका आ गया। ठीक है, हम आपको ले चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखो ये क्वेश्चन नंबर कितना था, आठवां नंबर था। अब नौवां देखिएगा, ठीक है, नौ वाला पार्ट देखिए, नौ वाला नंबर देखिएगा। अब हम लोग देखते हैं, ये लिखा गया है नौ नंबर, यानी कि नौ वाला पार्ट, यानी टू का नाइन। ठीक है, तो ये देखो कि लिखा गया कितना, minus eleven P, minus eleven P और प्लस कितना पी स्क्वायर प्लस कितना ट्वेंटी फोर लिखा गया है। तो इसको आगे पीछे लिखा गया है, हम इसको सीक्वेंस में कर लेते हैं। पहले ये रहता है ना, अर्थात वेरिएबल का पी स्क्वायर यानी ए स्क्वायर। ठीक है, तो ये होता है क्या, पी स्क्वायर हमने पहले लिख दिया, फिर माइनस ए बी होता है ना, ए बी मतलब क्या, ये रहेगा माइनस इलेवन पी होगा और प्लस कितना लास्ट में हो जाएगा ट्वेंटी फोर, ये संख्या रहता है। हमने ऐसा लिख दिया। लिखने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर मान लो यहाँ एक है, एक दिखता नहीं है, एक गुणे चौबीस करोगे आए कितना, चौबीस आएगा। अब चौबीस का ऐसा गुणनखंड करेंगे कि हमको ग्यारह बनाना है। कितना बनाना है हमको, ग्यारह बनाना है। कैसे बनेगा, तो हम क्या करेंगे, तीन अट्ठे चौबीस होता है, ध्यान दीजिएगा, तीन आठ चौबीस होता है तो तीन आठ आठ तीन कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। देखो वही करने चल रहे हैं, इस ग्यारह के स्थान पर हम तीन आठ लिख देंगे। तो ये लिखेंगे पी स्क्वायर माइनस, इसके स्थान पर लिखेंगे कितना लिखेंगे, थ्री पी माइनस कितना एट पी लिख दिए। तो देखो आठ तीन कितना ग्यारह, माइनस ग्यारह पी हो जाएगा और प्लस कितना चौबीस हमने इसे लिख दिया। तो देखो ध्यान दो, अब यहाँ पर पी, यहाँ पर पी दिखा तो हमने पी बाहर निकाल लिया, तो यहाँ जब दो घात था तो एक घात निकल गया तो पी बचेगा, यहाँ पर थ्री बचेगा। अगर माइनस यहाँ एट कामा लिए तो यहाँ पर कितना बचेगा, पी अकेले बचेगा। और देखो यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर प्लस, प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस, तो आठ बजे बाहर निकल गया है तो कितना बचेगा, आठ तरीका चौबीस, यहाँ तीन बचेगा। अब देखो P minus three, P minus three में जा क्या हो जाएगा, पी माइनस थ्री और लास्ट, लास्ट में यानी कि बाहर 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 कितना है, पी माइनस एट हो गया है। तो बस यही इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, हम आपको ले चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। साथियों यहाँ पर दिख रहा है दोस्तों क्वेश्चन नंबर आप टेन, टेन देखते हैं, नाइन नंबर हो गया ना, क्वेश्चन नंबर टेन देखिएगा, यानी टू का टेन पार्ट। ठीक है ना, देखिए लिखा गया है, क्या लिखा गया है, वाई स्क्वायर माइनस कितना ट्वेंटी सिक्स वाई प्लस कितना उनहत्तर। ठीक है, अब हमारे पास उनहत्तर है, उनहत्तर हमारे पास लिखा गया है। अब इस संख्या को ऐसा हम लोग करेंगे गुणनखंड कि हमको बीच में लाना है कितना, छब्बीस बनाना है, यानी जोड़ने या घटाने पाए छब्बीस आ जाए। ठीक है, तो कैसे करेंगे, तो इसका गुणनखंड करोगे आप, गुणनखंड कर लीजिएगा। हम आपको बता देते हैं तेईस तिया उनहत्तर होता है। ठीक है ना, कितना हो जाएगा तेईस तिया कितना उनहत्तर होता है, और देखो माइनस तेईस और माइनस तेईस करोगे तो कितना हो जाएगा, छब्बीस हो जाएगा। और इन दोनों गुणा करोगे ना तो उनहत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो बस इसी के स्थान पर हम इतना लिख देंगे। तो लिखेंगे क्या लिखेंगे, वाई स्क्वायर माइनस कितना, इसके स्थान पर के लिखेंगे इतना तीन वाई और माइनस कितना तेईस वाई और प्लस कितना उनहत्तर, ऐसे हमने लिख दिया, ठीक है। तो अब इसको आगे पीछे भी लिख सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, इसको इस लाइन को भी हम लोग आगे पीछे भी लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं वो देखिएगा, वाई स्क्वायर माइनस माइनस देखो तेईस, देखो तेईस वाई हम पहले भी लिख सकते हैं, तेईस वाई माइनस कितना तीन वाई ऐसे भी लिख सकते हैं, और प्लस कितना उनहत्तर भी ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर वही बनेगा बस, ठीक है, सब कुछ वही आएगा। तो यहाँ पर दोनों वाई है तो वाई हमने बाहर निकाला तो यहाँ बचेगा वाई माइनस कितना बचेगा तेईस हो जाएगा। अगर हम यहाँ पर तीन का मान लें, माइनस तीन का मान लें तो क्या हो जाएगा, देखो तीन तो बाहर निकल गया, वाई अकेले बचेगा, तो वाई और प्लस देखो यहाँ पर प्लस है, प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, और यहाँ कितना हो जाएगा तेईस हो जाएगा, क्योंकि तेईस ये उनहत्तर होता है, ठीक है। अब दोनों कोष्टक में क्या मिला, ये मिला, अर्थात कितना हो जाएगा वाई माइनस कितना थ्री, ट्वेंटी थ्री, और कितना बाहर बाहर जो है वाई माइनस कितना थ्री हो गया, ठीक है ना। तो इसका आंसर ये हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में आज इतना ही, वो इसलिए क्योंकि हम देखते हैं कि पूरा वीडियो सब लोग नहीं देखते हैं, वीडियो बड़ी हो जाती है तो सब पूरा भी जो है पूरा क्वेश्चन नहीं करते हैं। तो दो, दोस्तों हम आपसे इतना कहेंगे, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और देखते रहो अपना channel enjoy with rc singh. Like subscribe मत करो, लेकिन आप अपने मित्रों तक यह वीडियो जरूर पहुंचाएं, ठीक है ना। घर पर रहें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, ठीक है, मस्त रहें। धन्यवाद।